स्टार्ट हो। नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चहेते चैनल टीचर्स एकेडमी के संस्थान पर। मैं हूं सुचित सिंह। जैसा कि आप जानते हैं, सुबह होते ही आपकी शिक्षक संबंधी जो भी खबरें होती हैं वह हम आपके लिए लेके आते हैं। थोड़ा सा डिले हो गया, इसके लिए माफी चाहता हूं। तो चलिए सब लोग फटाफट जुड़ जाइए। गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, राम राम, जय हिंद। आज की क्या खबर होने वाली है इस पे हम बात करेंगे और उस खबर का निष्कर्ष क्या निकलेगा। तो फटाफट आप लोग जुड़ जाइए ताकि हम न्यूज को आपके बीच पहुंचा सकें। तो चलिए देखते हैं। जैसा कि आप जान रहे हैं कोर्स ऑफ the day, आप इससे भली भांति परिचित हो गए होंगे कि यहाँ पे कोर्स ऑफ the day का मतलब क्या होता है। अगर आज जो कोर्स ऑफ the day आपके लिए आया है, अगर आप LT PGT Hindi से तैयारी करना चाह रहे हैं, LT की या PGT की, तो मात्र 999 रुपये में यह आपको मिल जाएगा। और आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको 96 28 95 92 37 इस पे आपको कॉल करना है। कॉल या व्हाट्सएप कर देंगे तो आप इसका फायदा उठा देंगे। 999 रुपये में पूरे कोर्स मिलना बहुत कठिन है। आप लोग के लिए ही ये दिया जा रहा है कि हर एक बच्चा पढ़ सके, ठीक। तो चलिए अब आते हैं मुख्य खबर पर, जिसके लिए हम लोग पर डे आते हैं। तो चलिए आज की खबर क्या है थोड़ा सा इस पे बात कर लेते हैं। जैसा कि आपको पता है कल धरना प्रदर्शन था। कल क्या था सबको पता है कि जो है कल जो है धरना प्रदर्शन था, धरना प्रदर्शन था। इसका निष्कर्ष क्या निकला है आपको बता दूं। आप मुझे देख रहे हैं, ये मैं हूं, ये आप मैं हूं, ठीक है। आप मुझसे भली भांति परिचित हो गए होंगे कि हर एक आंदोलन में टीचर्स एकेडमी आप लोग के साथ जाती है, बच्चों के साथ खड़ी रहती है पढ़ाने के अलावा भी। तो कल एक अच्छी खबर ये भी थी कि हमारे जो बीएम सर हैं वो भी आयोग के अध्यक्ष महोदया से मिलने गए थे। मिलने के बाद कल मैंने, हालांकि हम लोगों ने साथ रात में वीडियो पूरा बताया था उसके बारे में कि क्या कैसे। तो चलिए पढ़ लेते हैं। शिक्षा सेवा चयन आयोग परिसर में मंगलवार को प्रदर्शन करते प्रतियोगी छात्र। देखिए आप मुझे देख रहे हैं कि यहाँ पे मैं हूँ, ये आप लोग पूरे स्टूडेंट हैं, देख रहे हैं। तो यहाँ पे इसका निष्कर्ष क्या निकला है मैं बता दे रहा हूँ। कहा रिक्त पद जोड़ने का निर्णय का शासन स्तर पर से ही लिया जा सकता है फैसला। भर्तियों की परीक्षा और साक्षात्कार आयोजित किए जाने की है मांग। तो दो मांग थी, एक तो नई भर्ती, नई रिक्त, नई भर्ती, दो ही मांग थी। कौन कौन से? नए रिक्त पद, नए रिक्त पद और 2022 की परीक्षा डेट, की परीक्षा डेट सबको पता है, परीक्षा डेट, यही आपका दो डिमांड था, ठीक। तो दो डिमांड में क्या हुआ है, पहले डिमांड में उन्होंने साफ कह दिया है कि ऐसा है हमारे पास इसका अधिकार नहीं है, अधिकार शासन स्तर पे ये काम है। अगर शासन जो कहेगा, शासन के पास गया, शासन ने कह दिया कि भैया आपको 25,000 पद जोड़ने हैं, 25,000 पद आपको जोड़ने हैं, तो हम इसी वाले 2022 वाले में ही जोड़ देंगे। फिलहाल में शासन से हमें कुछ भी आदेशित नहीं हुआ है, नहीं हमारे अधिकार क्षेत्र में, हमारे अधिकार क्षेत्र में होता तो हम इसको जोड़ देते। फिर 2022 की जो मुख्य बात थी, 2022 की परीक्षा डेट की सर क्या होगी, जनवरी में होगी या आपका मार्च अप्रैल में होगा, कब होगा, कुछ तो हिंट दे दीजिए। हमारे बीएम सर ने कई बार इस पे दबाव डाला, अच्छा महीना बता दीजिए, किस महीने में होने के चांस है, डेट में बताइए, कुछ तो बता दीजिए। तो उन्होंने कहा कि यह गोपनीय विषय है। यह क्या है? गोपनीय है, गोपनीय है, आपको हम नहीं बता सकते हैं, लेकिन पेपर की तैयारी कराने के लिए हम पूरी कोशिश में हैं। आपको कुछ ही दिन बाद बड़ा जो है फैसला सबके सामने अनाउंस होगा, ठीक, सबके सामने अनाउंस होगा। तो उन्होंने ये बात कही थी। तो यहाँ पे थोड़ा सा पढ़िए, 25,000 पद रिक्त हैं और यहाँ पे 13 लाख से ज्यादा है, जबकि कुल आवेदक की संख्या 13 लाख से ज्यादा है। इस तरह कम पद होने के कारण इसी बीच रिक्त अन्य पदों को जोड़ने के लिए पोर्टल खोलने की मांग रखी गई। तो यहाँ मैंने पहले ही कहा, वर्तमान समय में 4163 आपके केवल पद है, वो भी TGT PGT मिला करके, TGT PGT मिला करके। तो निष्कर्ष ज्यादा विशेष नहीं निकला है उनसे मिलने का, इतना निकला है कि भैया सीधी सी बात है, जब तक अधियाचन नहीं आएगा, सरकार द्वारा कुछ होगा नहीं, तब तक हम लोग उस पर कुछ भी नहीं कर सकते हैं। हाँ, उन्होंने एक बात कही है कि अधियाचन भेजना हमारा काम नहीं है, ये हमारा काम नहीं है, लेकिन आप लोग के धरने प्रदर्शन को देखते हुए, मांग को देखते हुए हमने स्वयं सरकार के पास अधियाचन भेजा है ताकि वहां से कोई आदेश आ सके, उस आदेश के पास हम कर सकें। हाँ, करें कि तब सर बताएं ही क्या क्या ही सब पर तो पानी फेर दिया सर। हाँ बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि कोई ज़्यादा निष्कर्ष नहीं निकला है किसी चीज़ को लेकर के, वो अडिग रहे, क्योंकि मैं तो वहाँ लगातार कवरेज कर रहा था कंटिन्यू। मैं वहाँ समझ लीजिए हम लोग सुबह 11 बजे से गए थे, 11 बजे से रात 8 बजे आए हैं, रात 8 बजे आए हैं। अब समझ लीजिए कि वहाँ पे हम लोग 8 से 9 घंटे थे, हम लोग, हमारी टीम पूरी टीचर्स एकेडमी की टीम 8 से 9 घंटे लगातार वहाँ बनी हुई थी। ठीक है, हमारे जो बीएम सर हैं वो मिलने भी गए थे सर से, उससे अध्यक्ष महोदया से, सचिव थे, उप सचिव थे। बस इतना जान लीजिए कि आपका पेपर, अब मैं थोड़ा सा अगर अपने अंदाज से बता दूं कि भगवान तो हूं नहीं, केवल एक अंदाजा बस बता सकता हूं कि जनवरी में पेपर कराने के चांस मुझे लग रहा है कम ही है, क्योंकि अभी इनकी इतनी तैयारी हो नहीं पाई है। सबसे बड़ा रीजन आप लोग जान रहे हैं कुंभ मेला, इस बार कुंभ मेला की तैयारी चल रही है और तैयारी में ही सारा फोकस सरकार का है, वैकेंसी में उतना फोकस नहीं है, सारा फोकस उनका क्या है, एक तो उपचुनाव को लेकर के है और दूसरा क्या है महाकुंभ को लेकर के है। तो उसके अलावा सरकार कहीं कुछ सोच भी नहीं रही है। ठीक, ये चीजें हैं। दूसरी चीजें क्या है आपकी कि अब आपका एक तो एकदम क्लियर हो गया कि सीट बढ़ने की जो बात चल रही है, अब हमें अगर सीट वृद्धि की बात करनी होगी यह शासन स्तर पर धरना, शासन स्तर पर धरना देना पड़ेगा। शासन स्तर धरना क्या मतलब, लखनऊ में, कहाँ शासन स्तर क्या है, लखनऊ, यहाँ तो है नहीं आपका शासन स्तर पर धरना लखनऊ में अगर जाएंगे, वहां अगर जाएंगे तब हो सकता है योगी जी के कान में ये बात पड़े तो वो कुछ कार्रवाई करें, वहां पर होगा। लेकिन फिलहाल इनकी जो पूरी मंशा है वो केवल 2022 का TGT 2022 का TGT PGT paper कराने, असिस्टेंट प्रोफेसर 3 एग्जाम कराने के लिए ये केवल प्रतिबद्ध है। इनका पहली प्रायोरिटी है केवल 3 एग्जाम कराना, TGT PGT और असिस्टेंट प्रोफेसर है, उसी में तैयारी कर रहे हैं। वो बार बार अपना दुहाई दे रहे थे कि सर हम लोग रात दिन काम कर रहे हैं, ये है वो है, अभी नया आयोग बना है तो आप समझ सकते हैं। उन्होंने अपना पूरी बात रखी है, लेकिन कई बार प्रेशर डालने पे भी, कई प्रकार से घुमा फिरा के पूछने पे भी, अच्छा कोई डेट बता दीजिए, अच्छा डेट मत बताइए, एक मंथ बता दीजिए, जनवरी में होने का चांस है या मार्च अप्रैल में होने के चांस है, कुछ तो बता दीजिए। उन्होंने साफ शब्दों में कहा यह गोपनीय है, हम नहीं बता सकते हैं, बस इतना कह सकते हैं कि तैयारी आपकी चल रही है, जल्दी आपका अनाउंस होगा पेपर को लेकर के कि कब पेपर आपका होगा। तो चलिए फिर देखते हैं कब होगा। ठीक, डीएलएड प्रशिक्षण के लिए 22 तक आवेदन है। आपको मैंने बताया था कल ही कि आपका डीएलएड का डेट बढ़ गया है। जो लोग भी डीएलएड का फॉर्म अभी नहीं भर पाए हैं, किसी कारण छूट गया था, तो अब जाकर के फॉर्म भर दें। डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन प्रशिक्षण 2024 में दाखिले के लिए आवेदन की तिथि बढ़ा दी गई है। यह 22 अक्टूबर तक ऑनलाइन आवेदन किया जा सकता है। 23 अक्टूबर तक शुल्क जमा करके 25 अक्टूबर तक पूर्ण भरे हुए आवेदन का प्रिंट आउट लिया जा सकता है। डीएलएड डिप्लोमा कोर्स में प्रवेश के लिए परीक्षा नियामक प्राधिकारी के ने ऑनलाइन आवेदन की लिंक 18 सितंबर को जारी किया था। इसका आवेदन वेबसाइट पे दिया हुआ है। तो एक अच्छी खबर यह है कि आपका डीएलएड का जो है डेट आपका कब हो गया है, 22 अक्टूबर हो गया है। तो आप अभी भी नहीं भरे हो जाकर के, तो जाके आप अंतिम तिथि मैं लिख दे रहा हूँ, भर दीजिए अंतिम तिथि, ठीक है, आप जाके भर दीजिए, ठीक। तो आपका ये हो जाएगा, क्लियर है। आप कुछ भी पूछना चाहते हैं पूछ सकते हैं। हाँ, एनएन में 5272 पदों की भर्तियां जल्द होंगी। ये आपका क्या है, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग स्वास्थ्य कार्यकर्ता महिला एनएम के 5272 पदों पर भर्ती कराने जा रहा है। 28 अक्टूबर से आवेदन किए जाएंगे। 28 अक्टूबर से आपके क्या होंगे, आवेदन होंगे, आवेदन होंगे, ठीक है। आपको पता ही है कि इस समय लोक सेवा आयोग कई सारी वैकेंसीज कराता है। यहाँ उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग कई वैकेंसी कराता है, उसी में एक वैकेंसी आपकी ANM है, ठीक है, आपका देख लीजिएगा। तो इसमें पद है, तो अभी महिलाओं के लिए अभी 28 अक्टूबर से फॉर्म भरा जाएगा, तो सारे डिटेल आपको वहां मिल जाएंगे। स्कूल में 5083 अनुदेशकों की नियुक्ति होगी। देखिए प्रदेश भर के सरकारी अपर प्राइमरी स्तर के स्कूलों में 5083 तकनीकी अनुदेशकों की भर्ती होगी। आउटसोर्सिंग के माध्यम से इन्हें एक वर्ष के लिए नियुक्त किया जाएगा। सेवा अवधि पूरा होने के बाद संतोषजनक पाए जाने पर आगे नवीनीकरण होगा। अब 15,000 प्रतिमाह मानदेय होगा। तो देखिए ये भी आपका अस्थायी है, 15,000 महीना आपको मिलेगा, ठीक है। अब आपकी उम्र 21 से 40 वर्ष है, 21 से 40 वर्ष है। अब आपका यह क्या है, आपका संविदा पे है। ये किससे है, संविदा पे है। संविदा का काम सरकार ने शुरू कर दिया है। सरकार जानी रही धीरे धीरे संविदा के रूप में घुस रही है, हम लोग को पता भी नहीं चल रहा है। धीरे धीरे कई चीज सारी चीजों में संविदा पे ही आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे क्या हो जाएगा, परिषदीय अपर प्राइमरी स्कूलों से लेकर पीएमश्री विद्यालय, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय, अटल आवासीय विद्यालय तक में इसकी तैनाती की जाएगी। लर्निंग इसमें थोड़ा सा साफ नहीं दिया हुआ है, लेकिन मैंने बता दिया कि यह आपका जो है तकनीकी अनुदेशक की भर्ती है। किसकी है? तकनीकी अनुदेशक की भर्ती है आपकी, ठीक है। चलिए, यूपी पीसीएस 4 सेटों में तैयार होंगे परीक्षा के पेपर। यूपी पीसीएस का पेपर लग रहा है कि TGT PGT का जैसा इसका भी हाल होने वाला है, पेपर ही नहीं हो रहा है। मेरे पास कई बच्चे जो मेरे मित्र हैं कहते हैं सुचित कुछ तो इन्फॉर्मेशन बताओ, चूंकि मेरा ये डिपार्टमेंट नहीं है, मेरा डिपार्टमेंट तो ज़्यादा TGT PGT assistant professor GIC LT प्रवक्ता ये सब पे है, लेकिन कई बच्चे जो इसी उम्मीद से पूछते हैं सुचित कुछ तो बताओ। तो यहाँ पर क्या हो गया, पीसीएस परीक्षा का लगभग टलना तय हो गया है, टलना तय हो गया है, लंबा खिंच जाएगा, लंबा जाने वाला है। राज्य सरकार ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली भर्ती परीक्षाओं का प्रश्न पत्र तैयार प्रक्रिया में बदलाव कर दिया है। भर्ती परीक्षा के लिए अब अलग अलग 4 सेटों में प्रश्न पत्र तैयार कराए जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे बड़ा विरोध हो रहा है, विरोध बहुत तगड़ा हो रहा है, क्योंकि जहां पे 4 सेट में पेपर होगा तो सीधी सी बात है कि नॉर्मलाइजेशन वाली प्रक्रिया लागू हो जाएगी, और नॉर्मलाइजेशन वाली प्रक्रिया में क्या होगा, पारदर्शिता की थोड़ी सी कमी आ जाती है, बच्चों में विश्वास कम रहता है इस पेपर को लेकर के। तो लगातार बच्चों की प्रक्रिया चल रही है, विरोध हो रहा है, नहीं लगता उनको विरोध का कोई फर्क पड़ने वाला है। मुख्यमंत्री द्वारा कैबिनेट बाई सर्कुलेशन प्रस्ताव को मंजूरी दिए जाने के बाद राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग संशोधन अधिनियम 2024 को मंजूरी दे दी है। ठीक, मंजूरी दे दी है। प्रमुख सचिव विधायी अतुल श्रीवास्तव ने इसकी अधिसूचना जारी कर दी है। तो देखिए राज ये ना अब नए तरीके से होगा, 4 सेट में पेपर आपके तैयार होंगे। 4 सेट मतलब 2 दिन, अगर मान ले 2 दिन होते हैं, 2 दिन में 4 सेट पेपर, 2 दिन में 4 सेट पेपर आपके होंगे। तो नॉर्मलाइजेशन जिसके लिए बच्चे बड़ा विरोध कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, विरोध कर रहे हैं। अब विरोध का कोई मुझे नहीं लगता कि कोई असर दिखेगा। अब कारण क्या है कि पारदर्शिता के कारण ये हो रहा है कि इनको सेंटर अलॉट नहीं हो रहा है, जिस भी कारण से कर रहे हो इस पे हम कुछ कह नहीं सकते हैं। ठीक, चलिए, तो पीसीएस का पेपर लगभग टलना तय है। बीपीएससी 17वीं आवेदन की तिथि आपका 4 नवंबर हो गया है। अगर जिन्होंने बिहार पीसीएस, बीपीएससी मतलब बिहार पीसीएस, ठीक है, आपका जो डेट बढ़ा दी गई है, इसमें लगभग जान लें 2019 लगभग 2000 पद आए हैं, लगभग 2000 पद आए हैं। सोचिए बिहार में पीसीएस में इतने पद आ रहे हैं तो टीचर में कितने पद आएंगे। ठीक है, 70 और रिक्तियां अलग अलग विभागों में से प्राप्त हुई हैं। अब कुल रिक्तियों की संख्या 2027 पद हैं आपके, सोच लीजिए 2027 पद हैं। अभी तक 1,80,000 अभ्यर्थी ने आवेदन कर चुके हैं। अभ्यर्थियों की शिकायत थी कि आवेदन में काफी दिक्कतें आ रही हैं, साइट भी जल्दी नहीं खुला है। माना जा रहा है कि इस वजह से आयोग ने आवेदन की तारीख बढ़ा दी है। जो लोग भी बीपीएससी का फॉर्म नहीं भर पाए हैं, ठीक है, वो जाकर के फॉर्म भर दें। बिहार पीसीएस का डेट आपकी बढ़ा दी गई, 4 नवंबर कर दी गई है। ठीक, सकती। विद्यालयों में कनीय शिक्षक नहीं बन सकेंगे प्रभारी प्रधानाध्यापक। तो देखिए, किसी भी प्राथमिक, मध्य माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों में कनीय शिक्षक प्रभारी प्रधानाध्यापक नहीं होंगे। पटना जिला अंतर्गत सभी विद्यालयों में प्रधान शिक्षक या प्रधानाध्यापक पद रिक्त होने पर या पदस्थापन न होने की स्थिति में संबंधित विद्यालय के सबसे वरीय शिक्षक ही प्रभारी प्रधानाध्यापक का कार्य करेंगे। देखिए, जो समझिए, मतलब पटना की बात है, बिहार की, जो लोग भी नए शिक्षक हुए हैं वो नहीं बन पाएंगे। जो बहुत वहां पे अनुभवी होंगे, एक्सपीरियंस होंगे, उनको कई साल का अनुभव होगा, उन्हीं को यह वरीयता दी जाएगी। आपको मैंने डीएलएड का मैं दिखाया कि डेट बढ़ गई है, जो भाई मैंने समाचार 22 अक्टूबर 23 अक्टूबर की फीस जमा करने के, 25 अक्टूबर को प्रिंट लेने की आपका हो गया है। एक खबर ये आई है, मैं बता दूं, सीटेट का जो मामला चल रहा था, सीटेट का मामला जो चल रहा था, मामला सीटेट का जो मामला आपका क्या चल रहा था, वह अभी आपका क्या हो गया है, सुनवाई कहाँ थी? सुनवाई सुप्रीम कोर्ट में थी, सुप्रीम कोर्ट में तो सुनवाई पूरी हो गई है और सीटेट हर स्टेट में मान हो गया, सीटेट हर राज्य में मान्य हो गया है, हर राज्य में मान लिया गया, ठीक है, हर राज्य में लागू होगा, लागू होगा, ठीक है। ये सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, अभी ऑफिशियल न्यूज नहीं आई है, ऑफिशियल न्यूज जब आ जाएगी तो उसको लेके मैं आपको बता दूंगा। तो जो अभी लड़ाई सुबह टेट वर्सेस सीटेट चल रही थी, या टेट सीटेट वर्सेस अन्य टेट चल रही थी, अन्य स्टेट टेट जैसे Bihar TET, Jharkhand TET, Jharkhand TET से ही तो मामला पहुंचा था ये आपका सुप्रीम कोर्ट में। तो अभी कल एक फैसला बड़ा आया कि सीटेट जो है वो हर राज्य के लिए अवेलेबल रहेगा, मान रहेगा। ये अच्छी खबर है। जैसे कोई बच्चा सीटेट पास है, वहाँ का अगर स्टेट का कोई भी जैसे बिहार टेट हो गया या झारखंड टेट हो गया नहीं पास है तो सीटेट भी पास है तो वो फॉर्म भर सकता है। क्योंकि इसकी ऑफिशियल न्यूज जो भी आपको आएगी वह हम आपको बताएंगे। क्योंकि ये कल की खबर आपके लिए आई थी तो मैंने बता दिया था। हाँ, रीड दिया या नहीं, रीड दिए या नहीं, बिल्कुल रीड दीजिए। अभी देखिए सुधांशु जी, अभी ना मैं रीट को लेकर के भी आज मैं रीट जो बच्चे, ये प्रश्न मेरे पास बहुत सारे आ रहे हैं कि सर रीट दें कि ना दें, क्योंकि जब सीटेट मान्य है तो रीट देने का औचित्य बनता है कि नहीं बनता है। आप थोड़ा सब्र रखिए, आज जो है ऑफिशियल न्यूज अगर आ जाएगी, अभी तो कल पता चला ये, ठीक। Sir new vacancy TGT PGT कब तक आएगी, तो मैं बता रहा हूँ, थोड़ा सा सुन लीजिए, पहले मैं सुधांशु की बात का जवाब दे दूं। देखिए सुधांशु जी, मैंने ये कहा कि अभी सुप्रीम कोर्ट का ऑफिशियल ये आ जाए, उसके बाद जो है रीट आपको देना होगा कि नहीं देना होगा, उस पर भी हम अलग से वीडियो बनाएंगे। आज ही बना, अगर आज फैसला आता है तो आज ही पूरी जानकारी देंगे, नहीं तो आपको कल जानकारी देंगे। जानकारी जैसे भी आती है वो हम आपको तुरंत लेके आते हैं। तो अभी आप एक आध दिन रुक जाइए ताकि रीट वाला भी मैं क्लियर कर दूंगा। और हेमा जी पूछ रहे sir new vacancy TGT PGT कब आएगी। देखिए अभी तो मैं बार बार कह रहा हूँ कि एक प्रेस में अधियाचन जो है, देखिए अधियाचन अधियाचन जो है आयोग के पास नहीं है, आयोग के पास नहीं है, आयोग के पास नहीं है। अभी कोई अधियाचन आयोग के पास नहीं है, ठीक है, आयोग के पास नहीं है। जब कोई अधियाचन ही नहीं है तो अभी वैकेंसी निकालने का चांस नहीं हो रहा है। हाँ, अधियाचन भेजा गया है, शासन स्तर पर भेजा गया है। अब वहां से जब भी आपको आदेश आ जाएगा तो आयोग क्या करेगा, आयोग जो है आपका भर्ती निकाल देगा, भर्ती निकाल देगा, निकाल देगा। और उम्मीद है आपका दिसंबर तक, दिसंबर तक, दिसंबर तक पूरा अधियाचन आ जाएगा, पूरा अधियाचन आ जाएगा, हर एक कोर्स का अधियाचन आ जाएगा, दिसंबर तक अधियाचन आ जाएगा। और आपका क्या हो जाएगा, कैलेंडर जारी हो जाएगा, कैलेंडर जारी हो जाएगा, ठीक, जारी हो जाएगा। तो आप बिल्कुल अभी आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, कम से कम 2 महीने तो वेट करना पड़ेगा। अभी हम लोग केवल एक सूचना के आधार पे आपको जानकारी दे सकते हैं, क्योंकि हम लोग भी जो इन्फॉर्मेशन मिलती है वही आपको इन्फॉर्मेशन देते हैं। क्योंकि अब आपको पता है कि हम लोग आयोग के पास लगातार कल थे, सर गए भी थे, हम भी वहाँ लगातार पता चल रहा था, तो मैंने बताया था वहाँ से जो चीज़ें निकली हैं। तो आपके लिए ऐसी और भी कोई खबर निकल, हाँ, तो कोई भी प्रश्न पूछना पूछ ले ताकि मैं एंड करूँ सेशन को, ठीक। चलिए, और भी कोई ऐसी खबर आती है आपके लिए जो अति आवश्यक है वह हम आपके लिए लेके आएंगे। तब तक आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और अपनी पढ़ाई जारी रखिए। धन्यवाद।